Hi everyone, welcome और welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। सो, आज मैं आप लोगों के साथ मीशो से तीन साड़ियों की रिव्यू शेयर करने जा रही हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आगे बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियोज़ आने वाली है। तीनों साड़ी ऐसी होने वाली है कि अगर आपके घर में तीन जनरेशन है तो सभी लोग इसे यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में मैंने इन्हें बाय किया हुआ है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। चलिए अब इनकी डिटेल्स मैं आगे वीडियो में बता दूँ। आज की पहली साड़ी स्टार्ट करती हूँ मैं फर्स्ट जनरेशन से। तो ये आपको वाइट एंड ग्रीन के कॉम्बिनेशन में रिसीव होगा। बहुत प्यारा साड़ी है, इसमें गोल्डन की भी टच है। मैं आगे आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। और साड़ी आपको तांत की होने वाली है। बहुत प्यारा साड़ी है गाइज और क्वालिटी बहुत ही कंफर्टेबल है। आप लोग आराम से अपनी दादीज लोग को गिफ्ट कर सकते हैं। अभी तो फेस्टिव सीजन स्टार्ट हो गए हैं, प्लस शादी की भी सीजन स्टार्ट हो गई है। तो मैं इसे ओपन करके अब दिखाती हूँ। पैकेजिंग बहुत ही अच्छी है, आप लोग देखिए कुछ इस तरह का पैकेजिंग है। ये प्रॉपर बंगाल में जैसे साड़ी को पैक करके देते हैं ना, कुछ इस तरह से है। I hope आप लोगों को विजिबल हो रहा हो। तो पूरे साड़ी में आपको कुछ इस तरह के छोटे छोटे से ग्रीन कलर में प्रिंट रिसीव होंगे एंड नीचे आपको कुछ इस तरह से बॉर्डर रिसीव। ये गोल्डन जो आप लोग देख रहे हैं ये प्रिंट नहीं है, ये प्रॉपर ये जरी वाला मटेरियल है। बहुत प्यारा लग रहा है गाइस कलर कॉम्बिनेशन, तो आप लोग ज़रूर इसे ट्राई कर सकते हैं। ये अभी थोड़ा सा इसमें स्टार्च रहते हैं, वॉश होने के बाद थोड़ा ये सॉफ्ट हो जाते हैं, तो पहनने के बाद बहुत ही आराम लगता है। मैं आपको पूरा साड़ी ओपन करके दिखाती हूँ। पैकेजिंग बहुत ही अच्छी है गाइस, आप लोग देख सकते हैं अंदर पूरा पेपर वगैरह के साथ मुझे रिसीव हुआ है। तो बॉडी आपको कुछ इस तरह का छोटे छोटे प्रिंट में रिसीव होगा। I hope आप लोगों को विजिबल हो रहा हो। कुछ इस तरह के प्रिंट में रिसीव होगा। आंचल में आपको कुछ इस तरह का प्रिंट रिसीव होगा। इन साड़ियों में आपको ब्लाउज पीस रिसीव नहीं होंगे क्योंकि तांत या कॉटन की साड़ी में ब्लाउज पीस नहीं रहते हैं। जिस जगह से साड़ी पहनते हैं उधर आपको कुछ इतना सा आपको प्लेन में रिसीव होगा एंड उसके बाद आपको पूरे साड़ी में सेम प्रिंट रिसीव होगा। बहुत प्यारा लग रहा है गाइज, आप लोग नज़दीक से देख सकते हैं। प्रिंट निकलेगा तो नहीं धुलने पे, मुझे इतना लग रहा है। तो पूरा साड़ी आपको सेम प्रिंट में रिसीव होगा और आंचल में आपको कुछ इस तरह का प्रिंट रिसीव होगा। मैं इस साड़ी को रिकमेंड करती हूँ, आप लोग ज़रूर ट्राई कर सकते हैं, ज़रूर गिफ्ट कीजिए, दादी लोग को बहुत पसंद आएगा। अभी तो अभी से अगर आप लोग कम एज के भी हैं फिर भी इसे कॉन्ट्रास्ट ब्लाउज के साथ कैरी कर सकते हैं, बहुत प्यारा लुक आएगा। और पहनने के बाद आप लोग तो देख ही सकते हैं वीडियो में। तो ये था आज का फर्स्ट साड़ी। आज की दूसरी साड़ी होने वाली है सेकंड जनरेशन की, जिसमें हमारी मम्मी लोग आती हैं। तो ये आपको येलो, मरून एंड ग्रीन के कॉम्बिनेशन में रिसीव होगा। बहुत प्यारा कलर कॉम्बिनेशन लग रहा है गाइस। और ये सिर्फ मम्मी लोग नहीं, हम लोग भी इवन इसे कैरी कर सकते हैं, बहुत प्यारा लगेगा। और ये तो प्रॉपर फेस्टिव लुक देगा आप लोगों को। मैं इसे भी ओपन करके दिखाती हूँ। पैकेजिंग सभी की बहुत अच्छी है। तो साड़ी गाइस बहुत सुंदर है, ये कोई प्रिंट वर्क नहीं है, प्रॉपर ये वर्क किया गया है। ऊपर आपको कुछ इतना सा चौड़ा बॉर्डर रिसीव होगा, अच्छा खासा है, पतला नहीं है। बीच में आपको कुछ ऐसा येलो का पैटर्न रिसीव होगा, मिड में आपको इतना पूरा ये वर्क मिलेगा, बहुत प्यारा लगेगा पहनने के बाद, ट्रस्ट मी। और आप लोग इमेज तो देख ही सकते हैं। और आपको फिर उसके बाद इतना येलो पोर्शन मिलेगा एंड then फिर ये रेड बॉर्डर मिलेगी। बहुत प्यारा लग रहा है गाइस, आप लोग पूजा वगैरह में आराम से पहन सकते हैं। गिफ्टिंग पर्पस के लिए बहुत सही है साड़ी। और क्वालिटी तो अच्छी है ही, तांत की है, तांत में थोड़ी सी मेंटेनेंस मांगती है। जस्ट वाव, इस साड़ी के लिए मेरे मुंह से यही वर्ड निकला, क्योंकि पूरा साड़ी गाइस आप लोग सेम वर्क में आपको रिसीव होगा। ऐसा नहीं है कि स्टार्टिंग में प्लेन है, बीच में काम है, फिर आंचल में वैसा वर्क नहीं है। पूरा साड़ी सेम रिसीव होगा और पूरा भरा हुआ वर्क है, बहुत प्यारा लगेगा। आप लोग आंख बंद करके ले सकते हैं। तांत की साड़ी थोड़ी सी मेंटेनेंस मांगती है, तो अगर आप लोग वो कर सकते हैं तो आप लोग डेफिनेटली बाय कर सकते हैं। मैं हाईली रिकमेंड करती हूँ आपको। तो ये कुछ इस तरह में है। और तांत की साड़ी बहुत इजी टू वेयर होते हैं, बहुत कंफर्टेबल लगता है, आप लोग दिन भर उसे पहन के रह सकते हैं। तो आपको पूरे साड़ी में कुछ इस तरह का वर्क रिसीव होगा, आप लोग देख सकते हैं ये कितना प्यारा वर्क दिया गया है। ये कुछ इस तरह में है, बहुत सुंदर है गाइस। पूरा साड़ी आपको सेम वर्क में रिसीव होगा। इवन इसे न्यूली मैरिड भी हैं अगर कोई तो वो भी यूज़ कर सकती हैं आराम से, बहुत प्यारा लगेगा पहनने के बाद। इसमें आप लोग कॉन्ट्रास्ट ग्रीन हो या मरून, रेड, कोई भी ब्लाउज़ पहनिएगा बहुत सुंदर लगेगा। ये पल्लू होने वाला है, क्योंकि इसमें आप लोग देख सकते हैं थोड़ा सा अलग, इसमें थोड़ा सा अलग ये मरून वाला लाइनिंग दिया गया है, तो ये पल्लू है, नहीं तो पूरे साड़ी आपको सेम वर्क में रिसीव होंगे। हाईली हाईली रिकमेंड करती हूँ, टेन आउट ऑफ टेन है, आप लोग ज़रूर बाय कीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं अब हमारे जनरेशन की साड़ी की ओर। आज की थर्ड एंड लास्ट साड़ी हमारे जनरेशन के लिए, जो कि थर्ड जनरेशन है उनके लिए होने वाली है। तो ये मरून एंड गोल्डन के कॉम्बिनेशन में रिसीव होगा। मैं इसे भी ओपन करके दिखाती हूँ आपको। सो गाइज़ ये देख सकते हैं आप लोग साड़ी कितना सुंदर लग रहा है। आपको कैमरे में मे भी ये रेड नज़र आ रहा होगा, बट ये मरून है और बहुत डार्क वाला नहीं है, बहुत प्यारा कलर है, बहुत सुंदर लगेगा पहनने के बाद। और ऊपर आप लोग देख सकते हैं बॉर्डर कितना सुंदर लग रहा है, गोल्डन कलर बहुत प्यारा लग रहा है गाइस। इस साड़ी को भी मैं रिकमेंड करती हूँ। और पूरे साड़ी में आपको सेम ऐसा वर्क रिसीव होगा। ये छोटे छोटे बूटे वर्क किए गए हैं, कोई प्रिंट नहीं है, ये वुवन वर्क है जो तांत की साड़ियों में आती है। बहुत सुंदर लगेगा गाइस। मैं नीचे आपको बॉर्डर दिखाती हूँ, नीचे भी आपको कुछ इतना चौड़ा सा बॉर्डर रिसीव होगा। तांत की साड़ियाँ ऐसी होती है कि वो आप लोग एक बार जिस तरीके से पहन लेते हैं ना, वो पूरे टाइम वैसे ही रहता है, तो इजी टू हैंडल हो जाता है। इस वजह से तांत की साड़ियाँ बहुत अच्छी लगती है, बहुत कंफर्टेबल लगती है। मैं इसे भी रिकमेंड करती हूँ, टेन आउट ऑफ टेन है इस साड़ी के लिए भी। तो पूरा साड़ी में आपको सेम इस तरह का वर्क रिसीव होगा, बहुत प्यारा है गाइज। और लेंथ विड्थ बहुत अच्छी है साड़ी की, आप लोग पहने हुए देख सकते हैं। ये मेरी हाइट फाइव फोर है, तो उस अकॉर्डिंग आप लोग देख सकते हैं ये मेरे पे कैसा लग रहा है। आंचल आपको कुछ इस तरह का रिसीव होगा। आंचल में ये लाइनिंग दी गई है येलो में, बहुत सुंदर लग रहा है। ये जो लाइनिंग है ये सिर्फ प्रिंट है, वरना ये पूरा साड़ी पूरा ये वर्क किया गया है, बहुत प्यारा लग रहा है गाइस। ये देखिए, न्यूली अगेन न्यूली मैरिड है तो भी आप यूज़ कर सकते हैं, मम्मी हैं तो भी यूज़ कर सकते हैं, और अगर आपकी शादी को कुछ साल हो गए हैं फिर भी आराम से आप लोग यूज़ कर सकते हैं। और पूजा में तो बहुत अच्छे तरीके से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। पूजा में येलो, मरून, रेड यही सब चलते हैं। और अब तो फेस्टिवल, शादी सभी की सीज़न स्टार्ट हो गई है, तो हमेशा तो हम लेडीज़ वो पार्टी वेयर वाली साड़ी पहन के नहीं रह सकते हैं, तो कभी कभी इसे भी पहनना नेसेसरी हो जाता है। तो उसके लिए आप लोग इन साड़ियों को परचेज़ कर सकते हैं आराम से, विदाउट एनी हेजिटेशन आप लोग इन्हें बाय कर सकते हैं। मैं हाईली रिकमेंड करती हूँ, साड़ी सभी बहुत सुंदर है। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंच जाए, मिल जाए, ताकि आपसे मेरी कोई भी वीडियो मिस ना हो, क्योंकि आगे बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियोस आने वाली है। तो ये था आज की लास्ट साड़ी। आज के लिए बस इतना ही, आगे मिलते हैं किसी और वीडियो में। अगर ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो, थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ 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 वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। एक वीडियो बनाने के पीछे बहुत मेहनत लगता है गाइज, तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और फ्रेंड्स एंड फैमिली के भी साथ शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपको कुछ भी पूछना हो, कुछ भी क्वेरीज हो, तो आप लोग कमेंट में ज़रूर पूछ सकते हैं। मैं सभी कमेंट को पढ़ती हूँ और सभी को रिप्लाई करती हूँ। Thank you.